देखिए यहाँ चौथे नमबर का जो यह reaction है जिसमें CH3, CH2, BR+, KCN है और जो की इथेनॉल के presence में react करता है बिसिकली इस reaction में एक चीज़ ध्यान देने की बात है कि यह जो इथेनॉल है यह इथेनॉल हमारा aqueous है मतलब थोड़ा इसमें watery solutions भी मिला हुआ है ठीक है तो आप देखेंगे aqueous solution के अंदर में इथेनॉल इसे react करता है और KCN जो है यह अगर reaction में further तूट कर आप देखेंगे कि यहाँ पर K plus और CN minus वे convert हो जाता है यह जो CN minus है that behaves like a nucleophile तो यह nucleophile इस पर फिर further attack कर देता है और attack करने के बाद simply BR को replace करते हुए यहाँ पर जो हमारे पाफ product बनाएगा वो यहाँ पर आजाएगा CH3, CH2 और CN यह जो product है इसको हम लोग जो है अब जान ही रहे है यह carbon भी CN का carbon भी counting में consider किया जाएगा तो इस तरह से यहाँ पर यह हमारे हो गया propane nitrile और फिर potassium के साथ और यह bromine attach कर जाएगा और हमारे पाफ आजाएगा जो product हो KBR आजाएगा तो यह यहाँ पर आपका हो गया propane nitrile propane nitrile ओके तो propane nitrile हो गया और यहाँ पर यह CH3, CH2, BR जो है आप जान ही रहे है कि यह bromoythene हो गया क्या हो गया? bromoythene तो इस तरह से इस reaction को आपने देखा आप देखिए दूफरा हमारे पास है कि C6H5ona यह क्या हुआ भाई? तो आप देखिएगा कि यह हो गया sodium phenoxide एक परकार से यह phenol का जो reaction जब हम लोग NOH से कराते हैं तो first stage में यह phenoxide ही बनता है तो इसको हम लोग बोलते हैं sodium phenoxide यह जो sodium phenoxide हमारे पास आया और उसका reaction हम लोग करा रहे हैं आपको ethyl chloride से किसे करा रहे हैं? यह ethyl chloride से reaction कर रहे हैं तो basically यह जो reaction है इसमें आप देखेंगे कि phenetol करके components बनता है जिसमें sodium chlorine के साथ react करके हट जाता है है ना? और हटके यह NaCl बना देता है अगर आप यह देखें यह sodium और यह यहाँ का chlorine दोनों हटके sodium chloride बना देगा और components क्या हमारे पास बचेगा? यह देखें C6, H5 और यह O तो रही जाएगा और साथ में इधर से जो methyl वाला compound है C2, H5 यह यहाँ जूर जाएगा और यह जो हमारे पास component बनके आएगा वो phenetol इसकी spelling इस तरह से है P-H-E-N-E-T-O-L phenetol करके components बनकर आता है और NaCl जो है finally यहाँ पर निकल जाता है तो इस तरह से आपने देखा कि NaCl निकल गया इस reactions को विलियमसन synthesis भी बोलते है एक तरह से देखा जाए तो इसके में अगर दोनों तरफ से लगा हुआ है अलकाइल ग्रूप इधर से भी R ग्रूप लगा हुआ है इधर से भी R ग्रूप लगा हुआ है कहीं न कहीं यह ketonic behavior को show करेगा तो यहां पर देखी reactions का नाम है विलियमसन synthesis यह एक significant reactions है एक्जाम्स वगेरा एक में पूछा जाता है तो विलियमसन synthesis हो गया अब आए दूफरा आप देख रहे हैं हमारे पास जो components है यहां पर आप देख रहे हैं कि sulfonoyl chloride यह SOCl2 क्या हो गया यह आपका हो गया sulfonoyl chloride आपको मालूमें कि components पे chlorination कराने में यह काम आता है और यहां क्या हो गया देखिए 1, 2, 3 यानि प्रोपेन है तो यह हो गया प्रोपेन 1, all यह प्रोपेन 1, all हो गया इसका reaction sulfonoyl chloride के presence पे हम लोग करवाते है और यह एक परकार का nucleophilic substitution होता है यहां पर यह जो chlorine है यह finally आकर इस components पे के साथ attach होता है तो nucleophilic substitution reactions के अंतरगत यह run करता है और हमारे पास जो product बन के राएगा वो देखिए CS3 CS2 CS2 और यह CL यहां आप देख रहे है 1 chloropropane कौन सा component बन गया 1 chloropropane 1 chloropropane बन गया फिर हमारे पास निकल गया HCl और प्लस जो है यह sulfur dioxide जैस यह भी निकल गया तो यह एक बहुत ही significant reaction है इसको हम लोग nickelophilic substitution reactions भी बोल सकते है यह nickelophilic substitution इसमें होता है यह CL nickelophile की तरह work करता है ठीक है तो यह सब questions है मुझे उमीद है कि आप को आप इसको ध्यान में रखेंगे और इसकी practice करेंगे आए next आप लोग देखते हैं यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर एक आपके पास component है इसको अगर आप nomenclature करें तो 1, 2, 3, 4 तो इसके अंदर से but one in कौन सा यह component हो गया इसको हम लोग but one in है alkin वाला component हुआ hvr के साथ reaction करा रहे हैं है ना और यहाँ क्या हम लोग लिए है peroxide लिया है तो यह anti-marconic of rule वो जो mayo and karas rule जो है जिसके अंतरगत यह आपका जो बियार है वो सबसे last वाले carbon से भी जुड सकता है उसमें यह variation नहीं होता है कि उसके पास hydrogen की मातरा कम है या ज़ादा है तो हम लोग देखेंगे कि अगर peroxide में करेंगे तो यह reactions जो है anti-marconic of anti-marconic of rule के अंतरगत यह आता है तो उस तीज को थोड़ा सथ देखिए यह यहाँ पर कौन सा हुआ यह देखिए anti-marconic of rules के अंतरगत यह जाकर joint करेगा और इसमें bromine और join करने के बाद यह terminal carbon पर आएगा जैसे देखिए CS3 और इस तेहाँ पर लिख देखेंगे हम लोग CS2 यहाँ भी लिख देखेंगे CS2 CS2 अब फिर लगा देखेंगे BR अगर यह marconic of rule होता तो आप जान रहे हैं कि यह जो second number का carbon जो है उसके पास hydrogen की मातरा सबसे कम है तो वहाँ जोड़ता marconic of rule में चुकि यह anti-marconic of rule है इसलिए वहाँ पर इस तरह करेंगे अभी देख लिए हमारा next question वही marconic of rule से ही related है जो मैंने आप सो अभी कहा बस उसी चीज से ही related है इसको ध्यान से दिखा जाए यह देखिए यहाँ hbr जब जा रहा है तो किस तरह से attach करेगा तो यह देखिए marconic of rule के अंतरगती attach करेगा marconic of rule के rules के अंतरगती attach करेगा और वो rule कहता है कि यह जो हमारा bromine जो nucleophile है यह उस carbon के साथ attach करेगा जो सबसे कम मात्रा में hydrogen को positive करता है तो उस conditions में आप देखेंगे कि आपके पास जो components है जैसे यह जो components है इसका नाम अगर आप देंगे तो 2-methyl-but-2-in है है ना 2-methyl-but-2-in देखिए organic reactions में नॉven culture बहुत vital है क्योंकि जब तक आप नाम नहीं जानेंगे तो फिर further reactions नहीं कर पाएंगे या उसके concept को develop नहीं कर पाएंगे तो इसलिए साथ-साथ मैं nomenclature ही बताते जा रहा हूं ताकि आपको यह चीजे समझ में है कि इसको हम लोग बोलते क्या है और यह मारकॉनिकोव रूल के अंतरगत addition हो रहा है तो यहां आप देखेंगे कि इस components को अगर हमें structural form में लिखें ठीक है तो यह देखिए यहां पे हो गया CS3 दूसरा आप देखेंगे यह CS2 और फिर उस तरह से हम लोग यहां CS3 यहां देखेंगे एक तरफ तो यहां CS3 जुड़ा हुआ है और दूफरी तरफ यहां भी CS3 जुड़ जाता है तो इस carbon के पास सबसे कम नंबर के hydrogen से तो इसलिए आकर यहां पर bromine जो है अटेच हो जाता है तो इसका नाम हो गया 2-bromo-2-methyl-butane तो मुझे उमीद है कि आपको यह सारे reactions समझ में आए होंगे यह हैलो एलकिन्स और हैलो एरिन्स का एक बहुत ही significant conversion और reactions है यह generally exams वगेरा में पूछे जाते हैं इसका क्या है कि आप बार बार इसको practice कीजिए copy ले लीजिए reactions को देखिए किस तरह से बताया जा रहा है और उसको फिर से copy पे बार बार उतार कर लिखिए तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा ठीक है धन्यवाद